हेलो दोस्तों, मैं दिलीप कुमार यादव आप सभी लोगों को गुड इवनिंग, नमस्कार। आप सभी लोगों का Optimum Education Guidance पे स्वागत है। आप लोगों को थंबनेल देख के पता चल ही गया होगा कि आज हम circulatory system, रक्त परिसंचरण तंत्र पढ़ने वाले हैं। तो अभी भी जिन लोगों ने अभी पिछली क्लासों को नहीं देखा है तो उन क्लासों को देख ले। रक्त परिसंचरण तंत्र, और वीडियो को लाइक कर दें। और अगर अभी भी आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हाँ, और ये हमारे टेली-, टेलीग्राम चैनल की नाम है और लिंक भी इसी से मिल जाएगी, तो आप उसको ज्वाइन कर लें ताकि वहाँ पे आपको पर्टिकुलर इसकी जो हम पढ़ा रहे हैं उसकी पीडीएफ नोट्स मिल जाएगी वहाँ पे, और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी अपलोड कर दिए गए हैं, राइट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो ये कल का क्वेश्चन है, तो इसमें कई लोगों ने आंसर दिया है, तो उनका सही भी आंसर दिया है उन लोगों ने, और हम उम्मीद करेंगे कि आ, आप जितने भी देखते हैं सब लोग आंसर दिया करें और लास्ट में ये बताया करें कि आपको ये वीडियो पसंद आई तो कैसा लगा, क्या कुछ हमें इसमें कुछ सुधार करने की ज़रूरत है, तो आप हमें बताइए ज़रूर, तो हम उस कमी को सुधारेंगे, राइट। आपके ही फीडबैक के अनुसार हम अपना काम करेंगे, क्योंकि अभी देखो हम न्यू न्यू हैं, तो जब तक आप लोग फीडबैक नहीं देंगे तो हमें कैसा पता चलेगा कि कैसा है, राइट। तो ये कल का क्वेश्चन है कि उस विधि को क्या कहते हैं जिसके द्वारा गर्भाशय में कॉपर टी रखी जाती है। तो क्या कहते हैं, what is the method called by which copper T is placed in the uterus? संभोग, गर्भ निरोध, गर्भधारण या निषेचन। तो कई लोगों ने आंसर दिया था गर्भ निरोध, तो उन लोगों का ये आंसर सही है। क्यों? क्योंकि देखिए जो कॉपर टी होती है, कॉपर टी, कॉपर टी जो होती है ये एक कॉपर की बनी क्या होती है, एक डिवाइस होती है। इसी को हम क्या बोलते हैं, आईयूडी, मतलब इंट्रायूटेराइन डिवाइस। तो क्या करते हैं कि ये क्या होती है कि क्या करती है कि जब इसको गर्भाशय में, यूट्रस में रख देते हैं तो क्या करती है कि ये जब ये कॉपर या आईयूडी जब इसको यूट्रस गर्भाशय में रख देंगे तो ये क्या करती है कि ये सीयू सी यू प्लस टू का क्या करेगी? सिक्रेशन करती है। तो जो ये सिक्रेशन करेगी तो क्या होगा, जो अपना लिक्विड होता है वह कैसा होता है? गाढ़ा हो जाता है। मतलब जो स्पर्म होती है तो क्या हो जाएगा, जो ये क्या हो जाएगा, अपना लिक्विड गाढ़ा हो जाएगा, तो जिससे जो स्पर्म की गति है, तो स्पर्म की गति क्या हो जाएगी? धीमी हो जाएगी। तो अगर गति धीमी हो गई तो क्या वो फैलोपियन ट्यूब पे पहुंच पाएगा? नहीं पहुंच पाएगा ना। तो अगर वो फैलोपियन ट्यूब पे नहीं पहुंच पाएगा तो क्या फर्टिलाइजेशन होगा, निषेचन होगा? नहीं होगा। तो जो गर्भ गर्भाशय में कॉपर टी में रखी जाती है तो वह किसके लिए रखी जाती है, वह किसके लिए किया जाता है? गर्भ निरोध के लिए। तो अपना राइट आंसर क्या गया है? बी नंबर। और जिन लोगों ने बी आंसर दिया है उनका सही है, राइट। तो हमने कारण बता दिया कि क्यों। तो चलिए अब आज का स्टार्ट करते हैं circulatory system. Circulatory system का ये पहला क्वेश्चन है कि रुधिर प्लेट्स का स्रोत है, blood is the source of platelets, fibrinogen, thromboplastin या कैल्शियम टू प्लस आयन या हीमोग्लोबिन। तो जो प्लेटलेट्स होती हैं, तो प्लेटलेट्स का स्रोत, सोर्स क्या होता है? फाइब्रिनोजन होता है या थ्रोम्बोप्लास्टिन होता है या कैल्शियम आयन या हीमोग्लोबिन। तो जो प्लेटलेट्स का स्रोत होता है वह कौन होता है? कैल्शियम टू प्लस आयन होते हैं। तो अपना राइट आंसर क्या आ गया? सी नंबर, राइट। तो जो कैल्शियम टू प्लस आयन जो होते हैं वह क्या करते हैं, राइट। तो जब चोट लग जाती है या कट जाता है तो जब क्या होता है कि ब्लड निकलता है ना, तो जब ब्लड निकलता है तो ब्लड को थक्का बनाने के लिए, उसको थक्का बनाने के लिए जब जो अभिक्रिया होती है ना, उसको स्टिमुलेट करती है कौन? Calcium two plus ion. और जब ये ब्लड थक्का जम जाता है तो कैल्शियम आयन की ही भूमिका होती है वहाँ बहुत ज़्यादा, तभी क्या होता है उसका थक्का जमता है, राइट। तो कैल्शियम टू प्लस आयन का ये काम होता है और ये क्या करता है? स्टिमुलेट करने का काम करता है, ठीक। अब बात कर लेते हैं किसकी? प्लेटलेट्स की। प्लेटलेट्स है क्या, है ना। तो जो ये प्लेटलेट्स होता है ये कहाँ? मैमल्स में पाया जाता है, ठीक। और अगर इसकी साइज की बात करें, साइज की बात करें तो इसका साइज होता है zero point zero zero two M M से लेकर के zero point zero zero four M M तक, राइट। और इसकी क्वांटिटी या इसकी मात्रा की बात करें ये कितनी पाई जाती है, तो यह पाई जाती है वन पॉइंट फाइव लाख से लेकर के, है ना, कितनी, फोर लाख तक, फोर लाख तक प्रति एम एम क्यूब में। और अगर प्लेटलेट्स में न्यूक्लियस की बात करें, न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियस क्या होता है, इसमें एब्सेंट होता है, न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। और जो प्लेटलेट्स का निर्माण होता है, तो निर्माण कहाँ होता है जो प्लेटलेट्स का? बोन मैरो में।
बोन मैरो में। और अगर इसकी डेथ की बात करें तो डेथ कहाँ, डेथ कहाँ होती है? स्प्लीन में, मतलब प्लीहा। बोन मैरो मतलब अस्थि मज्जा। और इसके जीवन काल की बात की जाए तो जीवन काल, इसका जीवन काल कितना होता है? दो से चार दिन, टू से फोर डेज, राइट। और इसका काम क्या है, काम प्लेटलेट्स का, कि जब क्या हो जाए, कट जाए या चोट लग जाए तो क्या होता है, जो ब्लड निकलता है तो ब्लड को थक्का बनाने के लिए, है ना, तो ब्लड को जो रक्त बहाव है उसको रोकने के लिए कौन काम करता है? प्लेटलेट्स करती है, राइट। और अगर क्या होगा कि प्लेटलेट्स की मात्रा कम हो जाती है, तो प्लेटलेट्स की मात्रा कम हो जाती है तो कौन सा, यानी कि जब डेंगू हो गया, चिकनगुनिया रोग हो जाता है तो क्या होता है कि प्लेटलेट्स की कमी आ जाती है। इसीलिए बोला जाता है कि जब डेंगू और चिकनगुनिया होता है तो वहाँ टेस्ट किया जाता है तो उस पर देखा जाता है कि प्लेटलेट्स आपकी कितनी कम हो गई, राइट। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसका आंसर गया सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि आरबीसी की संख्या प्रति घन मिलीमीटर प्रति मानव में कितने मिलियन है? How many million are the number of RBC in per cubic mm per humans? 5.5, 8.0, 7.0 या 3.0। तो जो आरबीसी की संख्या है वह कितनी पाई जाती है, राइट, ये पूछा गया है, तो बताइए। तो आइए आरबीसी के बारे में पहले देख लेते हैं कि आरबीसी है क्या, तो वहां से हमको कंफर्म हो जाएगा, है ना। आरबीसी, आरबीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? Red blood cells, red blood cells. इसी को आरबीसी को भी क्या कहा, आरबीसी को क्या कहते हैं? और इरिथ्रोसाइट्स, इरिथ्रोसाइट्स भी कहा जाता है। ये कई बार क्वेश्चन में पूछा गया है कि इरिथ्रोसाइट्स किसे कहा जाता है या आरबीसी को और किस नाम से जाना जाता है, राइट। अब इसकी शेप की बात करें, इसका आकार कैसा होता है, तो राउंड होता है और बाइकॉनकेव होता है, बाइकॉनकेव। इसमें अगर बात करें कि न्यूक्लियस पाया जाता है या नहीं, तो इसमें न्यूक्लियस जो होता है वह कैसा होता है? एब्सेंट होता है, न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। लेकिन एक्सेप्शन है, अपवाद है कि ऊंट में और किसमें, ऊंट के आरबीसी व लामा, ऊंट व लामा के आरबीसी में क्या होता है? न्यूक्लियस पाया जाता है, राइट। और इसकी बात करें कि निर्माण की, निर्माण कहाँ होता है आरबीसी का, तो बोन मैरो में, बोन मैरो में होता है। और जो गर्भस्थ शिशु होते हैं, कैसे? जो गर्भस्थ शिशु होते हैं तो उनका जो आरबीसी है, उनकी आरबीसी कहाँ बनती है? प्लीहा एवं यकृत में, स्प्लीन एंड लीवर में, स्प्लीन एंड लीवर में, राइट। और आरबीसी का कब्रिस्तान किसको जा कहा जाता है? जो इसकी डेथ होती है वह कहाँ होती है? स्प्लीन में होती है। तो इसीलिए स्प्लीन को का, क्या कहा जाता है? आरबीसी का कब्रिस्तान या रक्त का कब्रिस्तान किसको कहा जाता है? स्प्लीन को कहा जाता है। ये कई बार क्वेश्चन में पूछा गया है कि ब्लड का कब्रिस्तान या आरबीसी का कब्रिस्तान किसको कहा जाता है, तो स्प्लीन को कहा जाता है। ये पॉइंट को ज्यादा याद रखिएगा, ठीक, ध्यान दीजिएगा। और बात करें कि इसकी संख्या कितनी पाई जाती है, तो पहले मेल की बात करें तो मेल में ये कितनी होती है? 50 लाख से 50 लाख प्रति एम एम क्यूब होती है। और फीमेल की बात करें, फीमेल की बात करें तो ये कितनी? 45 लाख प्रति एम एम क्यूब होती है। तो इसका औसत निकाल लेते हैं तो अपन कितना आता है? 5.5 के समथिंग आता है, है ना, ए, माना जाता है। तो जो अपनी आरबीसी की संख्या, इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए नंबर जाएगा, ठीक। और आरबीसी का कलर की बात करें क्या होता है, तो जो आरबीसी होती है, आरबीसी में क्या पाई जाती है? हीमोग्लोबिन प्रोटीन पाई जाती है। हीमोग्लोबिन प्रोटीन पाई जाती है, जिसके कारण इसका कलर कैसा होता है? रेड कलर होता है। और अगर यदि विदाउट हीमोग्लोन हीमोग्लोबिन के देखा जाए, विदाउट हीमोग्लोबिन विदाउट हीमो हीमोग्लोबिन के देखा जाए, यानी ओनली आरबीसी को देखा जाए, तो उसका कलर कैसा होता है? येलो कलर, पीला कलर का, पीली कलर की हमारी आरबीसी होती है, राइट। और अगर आरबीसी की जो है ये कितनी है, ये सामान्य मात्रा कितनी है? 50 लाख और 45 लाख। अगर इससे कम हो जाए ब्लड में, राइट, तो जब आरबीसी की कमी हो जाती है तो कौन सा रोग होता है? एनीमिया रोग होता है। बोला जाता है ना कि ब्लड की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? एनीमिया, ठीक। ये रही आरबीसी के बारे में जानकारी। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? A number, right. Next question की ओर अब आगे बढ़ते हैं। अब अपन कि रुधिर के संबंध में अपना क्वेश्चन क्या कह रहा है कि रुधिर के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? Which of the following statement is correct regarding blood. तो देखिए क्या कह रहे हैं कथन। पहला कथन कह रहा है कि लाल रुधिर कणिकाओं आरबीसी द्वारा O2 यानी ऑक्सीजन तथा प्लाज्मा द्वारा CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन होता है।
और दूसरा क्या कह रहा है, तो ये बात तो सही है कि जो आरबीसी, आरबीसी के द्वारा किसका परिवहन होता है, ऑक्सीजन का परिवहन होता है। आरबीसी का कौन से, जो हीमोग्लोबिन प्रोटीन होती है, हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन ये दोनों मिलकर के किसका करते हैं, यानी कि ये दोनों मिल जाते हैं और क्या करते हैं, परिवहन करते हैं। जब हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन मिलते हैं तो इसको क्या बोलते हैं, ऑक्सी हीमोग्लोबिन, ऑक्सी हीमोग्लोबिन। और प्लाज्मा द्वारा किसका किया, परिवहन किया जाता है, CO2 का, कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन किया जाता है। तो अपना ए स्टेटमेंट जो है वह सही है, तो अपना राइट आंसर ए जाना चाहिए, राइट। अब आगे के जो नेक्स्ट स्टेटमेंट है उनको भी देख लेते हैं, क्या बोल रहा है इसमें, जो O2 व CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन दोनों का परिवहन लाल रुधिर कणिकाओं व श्वेत रुधिर कणिकाओं दोनों के द्वारा होता है। तो ये ऑप्शन तो अपना क्या हो गया, गलत हो गया। और O2 का परिवहन लाल रुधिर कणिकाओं द्वारा तथा CO2 का श्वेत रुधिर कणिकाओं के द्वारा होता है, तो ये तो बी के जैसा ही ऑप्शन है, है ना, तो ये भी अपना गलत हो गया। लाल रुधिर कणिकाएं व प्लाज्मा दोनों O2 व CO2 का परिवहन करती हैं, तो दोनों तो नहीं करती भाई, है ना, क्योंकि केवल लाल लाल रुधिर जो आरबीसी होती है वह केवल O2 का तथा जो प्लाज्मा होती है वह केवल CO2 का करती है, तो ये भी अपना स्टेटमेंट गलत हो गया। तो अपना स्टेटमेंट कौन सा, ए सही है, तो इस पे अपना राइट आंसर क्या हुआ, ए नंबर, राइट। तो एक बात और कि हम प्लाज्मा के बारे में जान लेते हैं कि प्लाज्मा है क्या, है ना। तो देखो जो ब्लड होता है, ब्लड का जो लिक्विड पार्ट होता है वह क्या कहलाता है, प्लाज्मा कहलाता है। देखो जो ब्लड के टू पार्ट्स होते हैं, ठीक, एक तो हो गया सॉलिड वाला मैट्रिक्स और द्रव वाला हो गया कौन सा अपना, जो लिक्विड वाला हो गया कौन सा, प्लाज्मा। और मैट्रिक्स में अपना आ जाता है आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। प्लाज्मा, तो जो प्लाज्मा होता है वह कितने परसेंट पाया जाता है, 55%, और रिमेनिंग जो बचा हुआ कितने, 45%, वह कि कौन से होते हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स होती हैं, राइट। तो जो प्लाज्मा होती है, प्लाज्मा में सबसे अधिक मात्रा में क्या पाई जाती है, जल, H2O। कितना पाया जाता है, 92%। क्या पाया जाता है, जल पाया जाता है। और इनऑर्गेनिक मटेरियल्स पाए जाते हैं, कौन कौन से, अपने सोडियम हो गया और पोटेशियम हो गया, राइट। ये कितने पाए जाते हैं, 2% के समथिंग पाए जाते हैं। और इसमें क्या पाई जाती है, plasma protein, plasma protein, plasma protein पाई जाती है। इसमें तो बहुत सी प्रोटीन, प्लाज्मा प्रोटीन पाई जाती है, लेकिन जो प्लाज्मा, दो प्लाज्मा प्रोटीन मुख्य रूप से हैं, कौन कौन सी, एक हो गई एल्ब्यूमिन, एल्ब्यूमिन और दूसरी हो गई अपनी ग्लोबुमिन।
ग्लोबुमिन, राइट। तो जो अपनी एल्ब्यूमिन होती है, एल्ब्यूमिन ये क्या काम करती है? जो परासरणी नियमन का कार्य करती है, जो ऑस्मोसिस रेगुलेशन का काम करती है। कौन? एल्ब्यूमिन। परासरणी, परासरणी नियमन, ऑस्मोसिस रेगुलेशन का काम करती है कौन? अपनी एल्ब्यूमिन करती है। ये आप लोग को इतनी जानकारी प्लाज्मा के बारे में थी, हमने दे दिया। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? ए नंबर, राइट। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। एबीओ पद्धति के अंतर्गत किसी अज्ञात रुधिर वर्ग वाले व्यक्ति का सड़क दुर्घटना में अत्यधिक रुधिर बह जाता है और उसे तुरंत रुधिर आधान की आवश्यकता है। उसका एक मित्र उसके पास उसके रुधिर वैध वर्ग का वैध प्रमाण पत्र है, बिना किसी विलंब के रुधिर दान का आग्रह करता है। रुधिरदाता का रुधिर वर्ग बताइए। Under the ABO system a person with a unknown blood group loss a lot of blood in a road accident and needs immediate blood transfusion. One of his friend who have valid certificate of his blood group request for blood donation without any delay. Give the blood group of the blood donor. तो एक कोई लड़का है जिसकी सड़क में दुर्घटना हो गई है और उसका ब्लड की यानी कि जो ब्लड है वह बहुत ज़्यादा बह गया है, तो उसको ब्लड की बहुत ज़्यादा नितांत आवश्यक है और उसका एक दोस्त है जिसका ब्लड ग्रुप उसको मालूम है। तो आपको बताना है कि जो उसका दोस्त है जो ब्लड दे रहा है उसका कौन सा ब्लड ग्रुप है, और जो, जो जिसको चोट लगी है उसका लेकिन हमको मालूम नहीं है, उसका ए बी ओ कुछ भी हो सकता है। तो ये आपको बताना है, तो उसका ब्लड ग्रुप कौन सा होगा। तो आइए सबसे पहले ब्लड ग्रुप के बारे में जान लेते हैं, तो उससे आपको समझ में आ जाएगा कि क्या है, है ना। तो अगर बात करें कि ब्लड ग्रुप है कि जो रुधिर वर्ग है, रुधिर वर्ग की जनक किसको कहा जाता है, तो किसको कहा जाता है? कार्ल लैंडस्टीनर को। किसको कहा जाता है? कार्ल लैंडस्टीनर को कहा जाता है। तो इन्होंने क्या किया, एंटीजन, एंटीजन और एंटीबॉडी, एंटीजन और एंटीबॉडी के आधार पर जो ब्लड होता है, ब्लड को कितने भागों में बांटा, कितने प-, कितने? चार। कौन कौन से? पहला हो गया ए, दूसरा हो गया बी, ए बी और ओ। तो इन्होंने बताया, इसका अपन, हम्म, ये तो सही है, है ना, कलर अपन ब्लू कर लेते हैं। यहाँ पे अपन एंटीजन, एंटीबॉडी और वह किस किस को दे सकता है, है ना, और किस किस से वह ले सकता है, ये देखना है आपको, है ना। तो जो ब्लड ग्रुप ए है इसमें कौन सी एंटीजन पाया जाता है? इसमें एंटीजन ए पाया जाता है और इसमें एंटीबॉडी कौन सी होती है? बी। तो यह किस किस को दे सकता है? तो यह ए को दे सकता है और ए बी को दे सकता है। और यह किससे किससे ले सकता है? यह ए से ले सकता है, ब्लड ग्रुप ए वाले से, और ओ से ले सकता है। और बी, बी में कौन सी एंटीजन पाई जाती है? बी। इसमें जो एंटीबॉडी होती है वह कौन सी? ए एंटीबॉडी पाई जाती है। और यह किस किस को दे सकता है? ये बी ब्लड ग्रुप को और ए बी ब्लड ग्रुप को दे सकता है। और ये किस किस से ले सकता है? बी से और ओ से। ब्लड ग्रुप यानी ए बी, ए बी में कौन सा एंटीजन पाया जाता है? इसमें ए बी पाया जाता है। और जो एंटीबॉडी होती है इसमें क्या होती है? एब्सेंट होती है। और यह किस किस को दे सकता है? तो यह किसी को नहीं दे सकता है, सॉरी ये किसको? ओनली ए बी को दे सकता है, है ना। और ये ले किससे सकता है? ए से भी ले सकता है, बी से भी ले सकता है, ए बी से भी ले सकता है और ओ से ले सकता है। और बात करें इसमें ओ में, ओ में कौन सा एंटीजन पाया जाता है? तो इसमें कोई सा भी एंटीजन एब्सेंट होता है। एंटीबॉडी की बात करें तो इसमें जो एंटीबॉडी होती है वह कौन सी होती है? ए और बी एंटीबॉडी होती है। और ये किस किस को दे सकता है? तो यह ए को दे सकता है, बी को दे सकता है, ए बी को दे सकता है और ओ को दे सकता है। और ये ले किससे सकता है? ओनली ओ से दे ले सकता है। तो जो सर्वदाता, सर्व यानी डोनर कौन हुआ? ओ हुआ। और ग्राही रिसेप्टर कौन हुआ? ए। तो ए बी, तो ए बी जो है वह सबसे ले सकता है और ब्लड ग्रुप ओ जो होता है वह सबको दे सकता है। तो जो रुधिरदाता का बताना है अपने को, जो ब्लड डोनर है, तो ब्लड डोनर का ग्रुप कौन सा होगा? ओ होगा। तभी तो वह चले अज्ञात है ना, ए बी ओ, यानी कि चाहे उसका ए हो या बी हो या ए बी हो या ओ हो, तो वह किसी को भी दे सकता है। तो मतलब जो डोनर का ब्लड ग्रुप क्या होगा? ओ होगा। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? डी नंबर जाएगा, राइट। और बात करें कि अगर जो ब्लड ग्रुप ए है, ए की खोज किसने की? ए हो गया, बी हो गया और ओ हो गया। तो इनकी ब्लड ग्रुप की खोज किसने किया है? लैंडस्टीनर लैंडस्टीनर ने किया, कब किया है? 1900 में किया है। और बचा अपना क्या? ए बी। तो ए बी ब्लड ग्रुप की खोज किसने की है? डिकॉस्टेलो तथा स्टर्ले ने। डिकॉस सॉरी डिकॉस्टेलो डिकास्टेलो तथा स्टर्ले ने कब किया था? 1902 में किया था, राइट। और इसमें कभी-कभी पूछ लेता है कि ब्लड ट्रांसफ्यूजन ट्रांसफ्यूजन ब्लड ट्रांसफ्यूजन रुधिर परिवहन को किसने बताया? तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन जो है किसने बताया है? ब्लेंडर ब्लेंडेल ने बताया है। किसने? ब्लेंडेल ने, ब्लेंडेल ने बताया, राइट। तो इस पे अपना जो सर्व सर्वदाता होता है वह कौन होता है? ओ होता है, डोनर होता है। और रिसेप्टर सर्वग्राही कौन होता है? ए बी होता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अब आगे बढ़ते हैं हम अपन। हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से कथन मानव परिसंचरण तंत्र में शिराओं के विषय में सत्य हैं? तो कौन सा कथन सत्य है? Which which of the following statements are true about the veins in the human circulatory system? सभी शिराएं कार्बन डाइऑक्साइड बहुल रुधिर का वहन करती हैं, या शिराओं की दीवारें पतली होती हैं, या शिराएं रुधिर को विभिन्न अंगों से हृदय की ओर ले जाती हैं। तो इसमें से कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। तो देखो, जो वेन होती हैं, जो शिराएं होती हैं, ये क्या करती हैं कि जो अशुद्ध रक्त होता है, कौन सा अशुद्ध रक्त होता है, अशुद्ध रक्त को वो कहाँ ले जाती हैं? हृदय की ओर ले जाती हैं, ताकि वह ब्लड शुद्ध हो सके, उसको प्योर बनाया जा सके। तो क्या करती हैं कि ये ब्लड को ले जाने का काम करती हैं, है ना। तो हृदय की ओर ले जाने का काम करती हैं। तो अपना ये स्टेटमेंट तो क्या हुआ? सही हुआ। और जो अगर इसकी जो वॉल होती है, तो वॉल कैसी होती है? पतली होती है। आप लोगों ने अपनी हाथ में देखा होगा कि जो ऊपर की ओर नस दिखती है ना, जिसमें अपना ब्लू कलर या ग्रीन कलर का हल्का ब्लू ब्लू दिखता होगा कलर, देखिए तो वो कौन सी है? वो शिराएं होती हैं, जिसमें क्या बहता है? अशुद्ध रक्त बहता है, राइट। तो ऊपर की ओर कौन सी पाई जाती है? शिराएं पाई जाती हैं। और नीचे जो धसी हुई होती हैं वो कौन सी पाई जाती हैं? धमनियां अंदर की ओर पाई जाती है, जिसमें शुद्ध रक्त बहता है, राइट। तो जो वाल यानी कि जो इनकी दीवारें होती हैं वह कैसी होती हैं? पतली होती हैं। तो इसमें बी और सी अपना स्टेटमेंट क्या है? सही है। तो और क्या कह रहा है कि सभी शिराएं कार्बन डाइऑक्साइड बहुल रुधिर का वहन करती हैं। तो ये स्टेटमेंट तो यानी कि जो अपनी शिराएं होती हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड का तो वहन करती हैं, लेकिन सभी शिराएं नहीं करती। जो इसमें एक एक्सेप्शन जो है, जो क्या करती है वह शुद्ध रक्त को लेके जाती है। तो वह कौन सी है ये आप लोगों को बताना है कि कौन सी धम-, शिरा है जो शुद्ध रक्त को लेके जाती है। अभी हम लोग को आपको ये कमेंट करके बताइए कि कौन सी जो शिरा है वो शुद्ध रक्त को लेके जाती है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी नंबर। तो कमेंट करके आप जल्दी से जल्द बताइए कि कौन सी ऐसी शिरा है जो कि शुद्ध रक्त को लेके जाती है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं हम अपन। सर्वदाता रक्त समूह है O positive, O negative, A B positive या ए बी निगेटिव। सॉरी यहाँ पे क्या हो गया कि ओ ओ के दो हो गया, तो एक इसको ए बी समझ लीजिए, है ना, ए बी पॉजिटिव। तो देखिए सर्वदाता समूह, अपन ने तो अभी तक पढ़ा था कि जो स-, अ, यूनिवर्सल डोनर होता है वह किसको माना गया, ओ को माना गया। लेकिन यहाँ पे अब क्या दिखा दिया गया, आर एच फैक्टर पॉजिटिव और निगेटिव दिखा दिया गया, राइट। तो अब इसके हिसाब से कैसे बताओगे, तो जो आर एच फैक्टर होता है, आर एच फैक्टर है ना, पॉजिटिव और निगेटिव जो आर एच फैक्टर होते हैं उसको किसने बताया कि लैंडस्टीनर एवं एक और कौन से वीनर। तो इन्होंने एक मकाका की, मकाका, मकाका रीसस बंदर, मकाका रीसस बंदर पे इन्होंने खोज किया और देखा कि उसमें एक और अलग से कुछ आर एच फैक्टर पाया गया। कब इन्होंने देखा, 1940 में। उसी के हिसाब से इन्होंने आर एच फैक्टर की खोज निकाली। तो उन्होंने बताया कि जो आर एच फैक्टर होते, R H positive, R H positive में क्या होते हैं कि जो एंटीजन होते हैं, क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, ठीक। और जो आर एच निगेटिव होता है, आर एच निगेटिव में जो एंटीजन होती है वह क्या होती है, एब्सेंट होती है, राइट। तो उसी के हिसाब से हम बता सकते हैं कि आर एच निगेटिव मतलब जो यूनिवर्सल डोनर क्या माना गया, ओ। तो जो ओ निगेटिव होगा, ओ निगेटिव वह सभी को दे सकेगा। तो अगर कभी पूछे कि यूनिवर्सल डोनर कौन है, तो अगर वहां पे पॉजिटिव और निगेटिव पूछा है तो ओ निगेटिव आप लोग बताएंगे कि जो ओ निगेटिव ब्लड ग्रुप वाले हैं वह यूनिवर्सल डोनर कहलाएंगे, राइट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, लेकिन अभी तक आप लोगों ने, हमने आपसे क्वेश्चन किया था कि जो शुद्ध रक्त को, ऐसी कौन सी शिरा है जो शुद्ध रक्त को लेकर बहती है, तो वह कौन सी है, पल्मोनरी वेन है, पल्मोनरी वेन।
ठीक, फुफ्फुस शिरा जो होती है वह कैसे शुद्ध रक्त को लेकर बहती है, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं अब अपन। हीमोग्लोबिन का एक अणु अधिकतम कितने ऑक्सीजन अणु वहन करता है? तो जो हीमोग्लोबिन होता है वह कितने ऑक्सीजन के अणुओं को लेके परिवहन करता है, वहन करता है? तो हीमोग्लोबिन का एक अणु और ऑक्सीजन के कितने चार अणु जुड़ते हैं, क्या बना लेते हैं? ऑक्सी हीमोग्लोबिन, राइट। ये हमने पिछली क्लास में बताया था, इसको अच्छे से बताया है वहां पे। तो जो हीमोग्लोबिन के कितने एक अणु और ऑक्सीजन के चार अणु, तो इसमें कितने किसका पूछा गया है? एक अणु अधिकतम, तो कितने ऑक्सीजन के, तो ऑक्सीजन के कितने हो जाएंगे? चार, तो अपना बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े अब अपन। श्री हृदय पाया जाता है, the venous heart is found. तो जो श्री हृदय, श्री हृदय है वह किस में पाया जाएगा? मगरमच्छ में, क्रोकोडाइल में, फिश में, फ्रॉग में या ऑल ऑफ these में। तो जो श्री हृदय होता है वह किस में पाया जाता है? तो सबसे पहले आप समझिए कि श्री, श्री हृदय होता क्या है, तभी तो आप बता पाओगे, है ना। तो जो वेनस हार्ट होता है, वेनस हार्ट, तो जो वेनस हार्ट होता है, वेनस हार्ट मतलब इसमें क्या होता है कि जो अपना इम्प्योर ब्लड होता है, इम्प्योर ब्लड, तो वेनस हार्ट में क्या होता है, जो इम्प्योर, इम्प्योर यानी अशुद्ध रक्त जो होता है वह कहाँ जाता है? क्लोम में। क्लोम मतलब गिल्स में जाता है, और गिल्स से क्या होगा, वह शुद्ध होगा, प्योर होगा, ठीक। और इम्प्योर ब्लड कहाँ गया? गिल्स में गया। गिल्स से क्या हुआ, वहां पे वो प्यूरिफिकेशन हुआ, उसका शुद्धिकरण हुआ, शुद्ध हुआ, प्योर हुआ, है ना, गिल्स में। और उससे गिल्स से वह कहाँ जाता है? पूरी बॉडी में, पूरी बॉडी में उसका संचारित हो जाता है। तो इस प्रकार के हार्ट को हम क्या कहते हैं? वेनस हार्ट कहते हैं, वेनस हार्ट, वेनस हार्ट कहा जाता है, राइट। मतलब श्री हृदय कहा जाता है। तो यह किस में पाया जाता है? फिश में पाया जाता है, ठीक। तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? B number. और इसी को हम क्या बोलते हैं? बाई चैम्बर्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बाई चैम्बर्ड। बाई चैम्बर्ड मतलब द्विवेशमी। द्विवेशमी, कभी-कभी हिंदी से वर्ड आ जाए तो उसको आप द्विवेशमी मतलब बाई चैम्बर्ड ये समझ लीजिएगा, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? B number. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। हिमेटोलॉजी का मतलब किसके अध्ययन से होता है? What does haematology mean by study? Haematology तो देखिए हिम, हिमेटो, हिम आ गया ना वर्ड, तो हिम अगर वर्ड आया तो समझ लीजिए कि ये किससे रिलेटेड होगा? ब्लड से, किससे रिलेटेड होगा? ब्लड से। तो जो हिमेटोलॉजी होता है, हिमेटोलॉजी में हम किसका अध्ययन करते हैं? तो ब्लड आ गया तो समझ लो रक्त का अध्ययन किया जाता है, तो सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। तो ब्लड का अध्ययन करना क्या कहलाता है? हिमेटोलॉजी कहलाता है। और अस्थि, बोन का यानी अस्थियों या हड्डियों का अध्ययन करना क्या कहलाता है? ऑस्टियोलॉजी। ऑस्टियोलॉजी, अस्थि विज्ञान इसको बोलते हैं, राइट। तो अस्थियों का अध्ययन करना क्या कहलाता है? ऑस्टियोलॉजी कहलाता है। और जो उपास्थि, उपास्थि मतलब ये कैसी होती है? ये फ्लेक्सिबल कनेक्टिव टिश्यू होती हैं, फ्लेक्सिबल कनेक्टिव टिश्यू। ये कैसी होती हैं? लचीली होती हैं। आपने देखा होगा कि जो आपकी कान की हड्डी हो गई, नाक की हड्डी हो गई, ये कैसी होती हैं? फ्लेक्सिबल होती है ना। तो वो किसकी बनी होती है? उपास्थि की बनी होती हैं, राइट। अब ये तीसरा क्या है? ब्लड। तो ब्लड का अध्ययन तो अपन समझ लिए कि क्या कहलाता है? हिमेटोलॉजी कहलाता है, ठीक। और नर्व यानी कि जो तंत्रिका तंत्र, तंत्रिका तंत्र का अध्ययन क्या कहलाता है? न्यूरोसाइंस, न्यूरोसाइंस। और जो न्यूरोसाइंस का अध्ययन कौन करता है? जो एक डॉक्टर होते हैं उनको क्या बोलते हैं? न्यूरोलॉजिस्ट, ठीक। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? सी नंबर। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अब अपन अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हृदय की दीवार बनी होती है, what makes a heart wall. तो जो हृदय की दीवार है वह किसकी बनी होती है? एपिकार्डियम की, मायोकार्डियम की, या एंडोकार्डियम की, या उपयुक्त में से तीनों की। तो किसकी बनी होती है? तो जो अपनी हृदय होता है, ठीक। तो अगर हृदय होता है वह किससे, वह ये जो होता है वह डबल मेम्ब्रेन से घिरा हुआ होता है, राइट, द्वि झिल्ली से घिरा होता है। और इसकी अगर शेप की बात की जाए तो किसके शेप में होता है? कोन, शंकु के आकार का होता है, राइट। और इसकी वेट की बात की जाए, हृदय की वेट की बात की जाए तो कितना होता है? 10.5 ओंस, ओंस में बताया जाता है हृदय के वेट को, राइट। और इसकी वॉल, दीवार की बात की जाए तो इसमें इसकी वॉल, दीवार तीन, तीन बनी होती हैं। पहला होता है एपिकार्डियम, एपिकार्डियम, दूसरा मायोकार्डियम, और तीसरी होती है एंडोकार्डियम। तो जो अपनी एपिकार्डियम होती है ये कहाँ सबसे आउटर की ओर पाई जाती है और ये आउटर लेयर होती है और सुरक्षात्मक लेयर होती है। जो पेरिकॉर्डियल होती है ना, पेरिकॉर्डियल के घर्षण से बचाने के लिए कौन काम करती है? अपनी एपिकार्डियम करती है। जो मायोकार्डियम होती है वह मिडिल लेयर होती है और जो एंडोकार्डियम होती है, एंडोकार्डियम कैसे, वह आंतरिक लेयर होती है, राइट। और जो मतलब ये जो अपनी वॉल होती है किसकी, कनेक्टिव टिश्यू की बनी होती है, कनेक्टिव टिश्यू, कनेक्टिव टिश्यू की बनी होती है, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? डी नंबर उपयुक्त तीनों जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े अब अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं अब अपन कि निम्न में से किस सिरा में ऑक्सीजन युक्त होता है। अभी हमने जस्ट एक क्वेश्चन भी पूछा था आप लोगों से कि शुद्ध रक्त कौन सी सिरा में बहता है, तो हमने बता दिया था आंसर, हालांकि अभी नहीं बताना था, अभी बताना था, है ना। तो आंसर तो अब आप लोग जान ही गया है, तो कौन सा होता है? A number, pulmonary veins, right. तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अधिक ऊंचाई पर मानव में लाल रक्त कणिकाएं, red blood cells in humans at high altitude, तो का जो आरबीसी है, आरबीसी का आकार छोटा हो जाएगा, या आरबीसी का आकार बढ़ जाएगा, या आरबीसी की संख्या घट जाएगी, या आरबीसी की संख्या बढ़ जाएगी। तो अगर आप अधिक ऊंचाई पे चढ़ते हैं तो क्या होगा? हमने शायद पिछले यानी कि दो लेक्चरों के पिछले वाले में पढ़ाया था कि जो अगर हम अधिक ऊंचाई पे जाते हैं तो क्या होगा, है ना, श्वसन तंत्र पे पढ़ाया था, हाँ याद आ गया। तो वहां पे क्या होता है कि देखो, जब अगर आप अधिक ऊंचाई पे जाते हो तो वहां का जो वायु दाब होता है, वायु दाब कैसा हो जाता है? निम्न हो जाता है, ठीक। तो हमें वहां पे क्या होता है कि सांस लेने में कठिनाई होती है, मतलब ऑक्सीजन लेने में क्या होती है, कठिनाई होती है। ऑक्सीजन की हमें वहां पे क्या होती है, आपूर्ति होती है। तो अगर हमें ऑक्सीजन अधिक लेना है तो क्या करती है, जो हमारी आरबीसी सेल्स होती हैं, आरबीसी सेल्स क्या करेंगी, उनका उत्पादन बढ़ जाएगा, उनकी संख्या में वृद्धि होगी। तो जब संख्या में वृद्धि होगी जिससे हमें ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में मिल सकेगा, तो क्या होता है वहां पे आरबीसी की संख्या में वृद्धि होती है। तो अपना डी अपना राइट आंसर जाएगा कि आरबीसी की संख्या क्या होगी, बढ़ जाएगी, राइट। समझ में आ गया आप लोगों को इतना? बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, open circulation system is found. तो जो खुला परिसंचरण तंत्र है वह किस में पाया जाएगा? जोंक में, काकरोच में, या दोनों में, या दोनों में से किसी में नहीं। तो जो खुला परिसंचरण तंत्र है वह किस में पाया जाता है? मतलब खुला परिसंचरण तंत्र मतलब क्या होता है कि जब आर्टरी, जो हमारा ब्लड है वह आर्टरी या वेन में से ना होकर के बहकर वह किस में से बह रहा है, यानी कि जो वो बॉडी में भरा हुआ होता है, राइट। और जब DIGESTIVE SYSTEM मतलब जब पाचन तंत्र की क्रिया होती है तो वह क्या होता है, वह इन्वायरमेंट से डायरेक्ट कनेक्ट कर लेता है। और क्या करता है कि ये ब्लड की वजह इसमें क्या होते हैं कि जो हीमोलिम्फ होते हैं ना, उसका उपयोग करते हैं। तो ऐसा सिस्टम क्या कहलाता है? ओपन circulatory system कहलाता है, ठीक। और इसमें कौन-कौन से आते हैं? जैसे जोंक हो गया, काकरोच हो गए, ये इनमें कौन सा परिसंचरण तंत्र पाया जाता है? खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? सी नंबर। इस पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? C number, right. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं अब अपन कि लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल होता है। तो हमने बताया था कि आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? 120 दिन। तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी नंबर। और कभी पूछ ले कि डब्ल्यूबीसी का जीवन काल कितने दिन का होता है? 2 से 3 दिन या 2 से 4 दिन का होता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े। मनुष्य के शरीर का रुधिर बैंक है, the human body has a blood bank. तो जो रुधिर बैंक है, ब्लड बैंक है, वह किसको कहेंगे? स्प्लीन को कहेंगे, फेफड़े को कहेंगे, या हार्ट को कहेंगे, या लीवर को कहेंगे। तो जो ब्लड बैंक है, ब्लड बैंक किसको कहते हैं? स्प्लीन को कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि देखो जो स्प्लीन होती है, क्या होता है कि हमारे शरीर में जब हमारे शरीर में अत्यधिक रक्त हो जाएगा ना, तो जो स्प्लीन होती है वह क्या करती है, परिस्थिति के अनुसार अपने आप को वह आकार में ढालेगी। कभी सक्रिय हो जाती है तो कभी चौड़ी हो जाती है, मतलब उसकी मोटाई बढ़ जाएगी तो कभी कम भी हो जाती है। तो जब अगर ब्लड ज़्यादा हो जाता है तो क्या हो जाएगी, चौड़ी हो जाएगी और ब्लड को स्टोर कर लेगी। और जब हमें कभी चोट लगती है या कट जाता है तो वहाँ पे क्या होगी, ब्लड का लॉस होगा ना, ब्लड की हानि होगी। तो जो ब्लड होगा वह कहाँ से जाता है, फिर स्प्लीन से जाता है, राइट। तो जो अपना ब्लड बैंक है वह किसको कहते हैं, स्प्लीन को कहा जाता है, प्लीहा को। और आरबीसी का कब्रिस्तान भी किसको कहा जाता है, स्प्लीन को ही कहा जाता है। क्यों? क्योंकि जो हमारी स्प्लीन होती है वह क्या करती है, ब्लड को छानने का काम करती है। तो जब छानने का काम करती है, तो जब छानती है तो क्या होता है कि जो अपनी लिविंग लिविंग आरबीसी होती है वो तो छन जाती है, लेकिन जो क्या होती है, डेड होती हैं। डेड आरबीसी क्या होती है, उसमें फंस जाती है। तो जो अपना स्प्लीन होता है वह क्या कर देता है, उनको फैगोसाइट मतलब मैक्रोफेज यानी भक्षण कर लेता है, ठीक।
उनका भक्षण कर लेगा और उनको खत्म कर देता है। तो उसका कब्रिस्तान यानी क्या क्या कहेंगे, जो आरबीसी का कब्रिस्तान क्यों कहते हैं? क्योंकि उनका वो भक्षण कर लेता है। कौन कहलाता है कर, कब्रिस्तान? स्प्लीन कहलाता है, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? ए नंबर। और बात करें लीवर की, तो लीवर जो होती है वह कैसी है? अपने बॉडी की, अपने शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, largest gland, largest gland, right. चलें आगे बढ़े अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि शुद्ध ऑक्सीजनीकृत रक्त पाया जाता है। ये शायद तक अभी एक बार और क्वेश्चन आया था, है ना, तो इस पे हाँ, हाँ ये शायद तक दो बार रिपीटेड होगा, मतलब कि अलग अलग टाइप से, मतलब ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है इसीलिए रिपीटेड हुआ है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? A number, pulmonary vein, right. Next question की ओर अब आगे बढ़ते हैं अपन कि कार्डियोलॉजी है, कार्डियोलॉजी किसके अध्ययन को कहेंगे? कार्डियोलॉजी, कार्डियोलॉजी किसके अध्ययन को कहते हैं? तो देखो जो यकृत लीवर के अध्ययन को अपन क्या कहते हैं? तो अगर यदि लीवर का अध्ययन, लीवर का अध्ययन क्या कहलाता है? हिपैटोलॉजी, हिपैटोलॉजी। फिर क्या है? हृदय के अध्ययन। तो हृदय के अध्ययन को जो हृदय का डॉक्टर होता है उसको क्या बोलते हैं? दिल के डॉक्टर को क्या बोलते हैं? कार्डियोलॉजिस्ट। तो जो अपना हृदय का अध्ययन है वह क्या कहला क्या कहलाएगा? कार्डियोलॉजी। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? कार्डियोलॉजी का क्या है मतलब बीर अपना राइट आंसर हो जाएगा। हृदय का अध्ययन कहलाता है कार्डियोलॉजी। आरबीसी मापन यंत्र, मतलब जो आरबीसी का मापन का करना क्या कहलाता है? जो जिसके द्वारा आरबीसी की मापन किया जाता है वह आरबीसी मापन यंत्र। और आरबीसी का अध्ययन, आरबीसी का अध्ययन क्या कहलाता है? मतलब आरबीसी मतलब क्या होगा जाएगा? ब्लड। तो आरबीसी का अध्ययन क्या कहलाता है? हिमेटोलॉजी, हिमेटोलॉजी, राइट। अब ये हिपेटोलॉजी, जो हिपेटोलॉजी होता है ना, ये कैसा होता है? इससे एक डिसीज होती है, कौन सी? हिपेटिस। ये आप लोगों ने सुना होगा नाम, है ना। जो हिपेटिस होती है यह हिपेटोलॉजी मतलब यकृत से संबंधित डिसीज होती है। इसमें क्या हो जाता है कि यकृत में सूजन आ जाता है, यकृत में सूजन आ जाना, स्वेलिंग आ जाती है। और ये किसकी वजह से स्वेलिंग आती है? तो वायरस की वजह से। किसकी वजह से? वायरस के द्वारा, वायरस के द्वारा, ठीक, तो जो हिपेटाइटिस है, तो हिपेटाइटिस कितने टाइप से होती है? पांच टाइप से। कौन कौन सी? Hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D और हेपेटाइटिस ई। तो अब इसमें जो, जो सबसे ज़्यादा खतरनाक है वह कौन है? हेपेटाइटिस बी है और हेपेटाइटिस ई, ये सबसे ज़्यादा खतरनाक होती हैं, ये समझ लीजिए। और इनके इन्फेक्शन, इनका, इनमें अगर इन्फेक्शन हो गया, और इन्फेक्शन किसके द्वारा होता है? इनमें ब्लड के द्वारा। अगर यदि इनमें इन्फेक्शन हो गया ब्लड के द्वारा तो वह कौन सी डिसीज हो जाती है? सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज, लैंगिक संचारित रोग, एसटीडी उसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं। ठीक, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज हो जाती है, लैंगिक संचारित रोग। ठीक, तो अपना ये समझ लीजिए। तो इसका कार्डियोलॉजी क्या हुआ? हृदय का अध्ययन। राइट आंसर क्या गया? B number. नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं हम अपन कि ब्लड कैंसर ल्यूकेमिया रोग में निम्न में से किस रुधिर कणिका की संख्या बढ़ जाती है? तो जब ब्लड कैंसर हो जाता है ल्यूकेमिया, तो उसमें किसकी संख्या बढ़ जाती है? आरबीसी की, प्लेटलेट्स की, डब्ल्यूबीसी की या लिम्फोसाइट की? तो किसकी संख्या में वृद्धि हो जाती है? तो बताइए। तो देखो, तो आरबीसी की संख्या में यदि क्या हो जाए कमी, तो कौन सा रोग हो जाता है? एनीमिया रोग, जिसमें ब्लड की कमी हो जाती है, है ना। और यदि प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है, किसमें हो जाती है? जब डेंगू रोग होता है, डेंगू हो गया या चिकनगुनिया, चिकनगुनिया, तो जब डेंगू या चिकनगुनिया हो जाता है तो क्या हो जाता है? प्लेटलेट्स की संख्या में गिरावट आ जाती है, उनमें कमी आ जाती है। और बचा कौन सा अब अपना? डब्ल्यूबीसी और लिम्फोसाइट। तो जो अपना लिम्फोसाइट है वह किसका टाइप है? डब्ल्यूबीसी का ही एक टाइप है। तो अब आइए समझते हैं डब्ल्यूबीसी के बारे में। सबसे पहले डब्ल्यूबीसी है क्या देख लेंगे तो अपना ये आंसर क्लियर ही हो जाएगा। तो डब्ल्यूबीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? व्हाइट ब्लड सेल्स, श्वेत रुधिर कणिकाएं, राइट, व्हाइट ब्लड सेल्स होता है इसका फुल फॉर्म। और जो डब्ल्यूबीसी होती है, डब्ल्यूबीसी की जो सामान्य मात्रा, मतलब इसकी संख्या कितनी होती है? सात हजार से लेकर के कितनी हो जाती है? ग्यारह हजार एम एम पर क्यूब हो जाती है, इसकी संख्या होती है। ठीक, और इसका जीवन काल की बात करें, जीवन काल कितने दिनों का होता है? दो से तीन दिन का होता है।
ठीक। और जिस इसमें न्यूक्लियस की बात करें, क्या न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियस क्या होता है? एब्सेंट होता है। और इसमें क्या हीमोग्लोबिन भी क्या होता है? एब्सेंट होता है, जिसके कारण इसका कलर कैसा होता है? वाइट होता है, ठीक। और जो इसका निर्माण, इसका निर्माण, इसके फॉर्मेशन की बात करें तो निर्माण कहाँ होता है? बोन मैरो में या लिम्फ नोड में, ठीक। बोन मैरो, बोन मैरो में होता है इसका निर्माण, ठीक। तो अब समझते हैं कि जो ब्लड कैंसर है, ल्यूकेमिया, तो क्या होता है कि जो इसकी सामान्य मात्रा क्या है? 7000 से 11000। अगर इसकी संख्या में क्या हो जाए? वृद्धि हो जाए, इसकी संख्या बढ़ जाए, क्या हो जाए? 70,000 के समथिंग आ जाती है, तो कौन सा रोग हो जाता है? ल्यूकेमिया, जिसको अपन क्या बोलते हैं? ब्लड कैंसर हो जाता है। अगर किसमें? आरबीसी की, डब्ल्यूबीसी की संख्या में वृद्धि हो गई तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी नंबर। तो जब डब्ल्यूबीसी की संख्या में क्या हो गई? वृद्धि हो गई, तो कौन सा रोग हो जाता है? ल्यूकेमिया, ब्लड कैंसर हो जाता है। और तो इसकी इलाज के लिए, इसके लिए कौन सी थेरेपी जा, दी जाती है? रेडियोथेरेपी, रेडियोथेरेपी दी जाती है। तो जो रेडियोथेरेपी में क्या यूज किया जाता है? कोबाल्ट 60 यूज किया जाता है, ठीक। कोबाल्ट 60 इसका यूज किया जाता है किसमें? रेडियोथेरेपी में। और अगर डब्ल्यूबीसी की संख्या में क्या हो गई? कमी हो गई, तो कमी से कौन सा रोग हो जाता है? कमी से कौन सा रोग हो जाता है? अगर ल्यूकोपीनिया रोग होता है, ल्यूकोपीनिया रोग किससे? कमी से। अगर डब्ल्यूबीसी की संख्या में कमी आ गई तो ल्यूकोपीनिया, और उसकी संख्या में वृद्धि हो गई तो ल्यूकेमिया, ल्यूकेमिया रोग हो जाता है, राइट। ये इतना आप लोग को पता चल गया है ना। और अगर बात करें किसकी? लिम्फोसाइट की, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर वहां पे अगर लिम्फोसाइट आएगा तो वहां पे डिस्कस कर लेंगे, है ना। हाँ, निम्नलिखित में से किस रुधिर कणिका को इरिथ्रोसाइट्स कहा जाता है? तो हमने फर्स्ट क्वेश्चन पे ही पढ़ा था कि इरिथ्रोसाइट्स किसको कहा जाता है, तो आरबीसी का दूसरा नाम क्या होता है? इरिथ्रोसाइट्स, इरिथ्रोसाइट्स। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? B number, right. Next question की ओर देख लेते हैं। Sorry, next question WBC. WBC को क्या कहा जाता है? ल्यूकोसाइट, ल्यूकोसाइट।
ठीक। और प्लेटलेट को क्या कहा जाता है? थ्रोम्बोसाइट्स, थ्रोम्बोसाइट्स। थ्रोम्बोसाइट्स मतलब क्या हो गया? इसमें क्या पाया जाता है? थ्रोम्बस, थ्रोम्बस। और थ्रोम्बस का मतलब क्या हो गया? मतलब ब्लड क्लॉटिंग, ब्लड क्लॉटिंग। जो अपना प्लेटलेट्स होता है वह क्या करता है? ब्लड क्लॉटिंग मतलब रक्त का थक्का जमने में हेल्प करता है ना। कौन? प्लेटलेट्स। हमने ये पढ़ ही चुका है कि रक्त को थक्का जमाने के लिए कौन सबसे ज्यादा हेल्प करता है? प्लेटलेट्स करता है, राइट। अब बचा क्या? तो जो डब्ल्यूबीसी होती है, डब्ल्यूबीसी किसका, ये क्या है? एक इम्यूनिटी है, प्रतिरक्षा का निर्माण करती है, है ना। और जो आरबीसी होती है, आरबीसी ये किसका परिवहन करती है? ऑक्सीजन का परिवहन करती है। अब बचा अपना क्या? लिम्फोसाइट। तो देखो ये किसका एक टाइप है? डब्ल्यूबीसी का टाइप है लिम्फोसाइट। अब डब्ल्यूबीसी के कितने प्रकार से होती है? एक हो पांच प्रकार से होती है। कौन कौन से? पहली है एसिडोफिल, एसिडोफिल। दूसरी हो गई अपनी कौन सी? बेसोफिल। तीसरी हो गई अपनी कौन सी? न्यूट्रोफिल, न्यूट्रोफिल। चौथी हो गई अपनी कौन सी? मोनोसाइट, मोनोसाइट। और अपनी पांचवी होती है कौन सी? लिम्फोसाइट। तो अपने को पढ़ना किसके बारे में है, अब जानना है लिम्फोसाइट के बारे में। तो लिम्फोसाइट टू टाइप से होती है, एक हो गई बी लिम्फोसाइट, बी लिम्फोसाइट, और दूसरी होती है कौन सी? T lymphocyte. तो बी लिम्फोसाइट्स मतलब क्या होता है? बी लिम्फोसाइट्स मतलब हो जाता है या किसमें, इसके अंदर इसमें क्या पाया जाता है? बोन मैरो, अस्थि मज्जा। और टी लिम्फोसाइट मतलब, टी लिम्फोसाइट मतलब ये इसमें क्या पाया जाएगा? थाइमस ग्लैंड, थाइमस ग्लैंड में पाई जाती है ना, ठीक। तो ये क्या हो गया? लिम्फोसाइट के दो प्रकार होते हैं, कौन कौन से? बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट, ठीक। और बात करें अगर बोन मैरो की, तो जो बोन मैरो है वह कहाँ पाई जाती है? जो लंबी हड्डियां होती हैं ना, कौन सी? लंबी हड्डियां। तो लंबी हड्डियों के जो खोखले आंतरिक भाग होते हैं ना, वहां क्या पाई जाती है? बोन मैरो पाई जाती है। और जो बोन मैरो होती है ये कितने प्रकार से होती है? टू टाइप से होती है। कौन कौन सी? एक लाल होती है और एक पीली प्रकार की होती है। कौन? Bone marrow, right. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं हम अपन।
कि आरबीसी निर्माण की प्रक्रिया निम्न में से कहाँ से प्रारंभ होती है? तो जो आरबीसी के निर्माण की प्रक्रिया है वह कहाँ से प्रारंभ होती है? लीवर से, बोन मैरो से, स्प्लीन से या योक से? तो देखो जो अपने लीवर हो गए और बोन मैरो, ये क्या है? हमने क्या बताया था कि ये हीमोपोइटिक अंग कहलाते हैं, यानी कि ये निर्माण करने वाले अंग। कौन से? हीमोपोइटिक अंग, अंग हैं ये, हीमोपोइटिक ऑर्गन्स हैं लीवर और बोन मैरो। ये क्या करते हैं, इनका मतलब क्या होता है कि ये ऐसे अंग कहलाते हैं जो ब्लड का निर्माण करते हैं। तो जो अपनी आरबीसी और डब्ल्यूबीसी वगैरह का निर्माण कहाँ पे होता है? यहाँ होता है। लेकिन जो इनकी प्रक्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है ये पूछा है। तो प्रक्रिया प्रारंभ कहाँ से होती है? योग से होती है। कहाँ से होती है? योग से होती है। तो अगर कभी पूछ लिए, या अभी तो इसमें आरबीसी पूछा, अगर पूछ लिए कि ब्लड, ब्लड के निर्माण की प्रक्रिया कहाँ से होती है, सबसे पहले कहाँ से होती है? तो योग से होती है। योग मतलब पीतक। और स्प्लीन को क्या बोलते हैं अपन? इसको ब्लड बैंक भी बोलते हैं, ब्लड बैंक, और कब्रिस्तान भी बोला जाता है। किसको? स्प्लीन को। तो आ, यदि पूछ ले निर्माण की प्रक्रिया कहाँ से प्रारंभ हो रही है, तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? D number, right. Next question की ओर आगे बढ़े अब अपन। प्लाज्मा में उपस्थित वह प्रोटीन, वह प्रोटीन जो परासरणी क्रियाओं का नियमन करती है, the protein present in the plasma which regulates osmotic function. हमने जब प्लाज्मा के बारे में बताया था तभी हमने वहां पे चर्चा किया था कि उसमें कौन सी दो प्रोटीन प्लाज्मा की, कौन कौन सी, एल्ब्यूमिन और, तो जो परासरणी प्रक्रिया का नियमन करती है वह कौन सी बताया था? एल्ब्यूमिन। तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी नंबर, राइट। और जो फाइब्रिन होती है, यह फाइब्रिन प्रोटीन क्या काम करती है? यह ब्लड क्लॉटिंग का, किसका? ब्लड क्लॉटिंग का, ब्लड क्लॉटिंग का काम करती है। कौन? अपनी फाइब्रिन। ब्लड क्लॉटिंग का, ब्लड क्लॉटिंग मतलब रक्त स्कंदन, रक्त स्कंदन का काम कौन करती है? फाइब्रिन करती है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया है? सी नंबर। जो परासरणी क्रियाओं का नियमन कौन करती है? एल्ब्यूमिन करती है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं अपन कि हीमोपाइसिस, हीमोपाइसिस, हमने अभी कुछ समय पहले बताया था कि अगर हिम वर्ड आ जाए तो हिम वर्ड आ गया मतलब ये किससे रिलेटेड हो गया? ब्लड से। और ब्लड का अध्ययन क्या कहलाता है? हिमोटो, हिमेटोलॉजी कहलाता है। तो इसमें क्या पूछा अब? हिमो, हिमोपोइसिस, हिमोपोइसिस क्या कहलाएगा? परिसंचरण तंत्र का अध्ययन, परिसंचरण तंत्र का अध्ययन क्या कहलाता है? एंजियोलॉजी कहलाता है, एनजियोलॉजी कहलाता है। रुधिर के निर्माण की प्रक्रिया, तो जो रुधिर के निर्माण की प्रक्रिया कहलाती है वह क्या कहलाती है? हिमोपोइसिस कहलाती है। हिमो, हिमोपोइसिस। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? बी नंबर गया, राइट, बी नंबर राइट हो गया। प्रति प्रतिरक्षा तंत्र की नियमन की प्रक्रिया, मतलब यह किससे? इम्यूनिटी से रिलेटेड है, प्रतिरक्षा से रिलेटेड है, है ना। और रुधिर को जमने से रोकने की प्रक्रिया, प्रक्रिया से रोकने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? एंटीकोगुलेंट कहलाती है। ये तो डायरेक्ट लिख ही दिया है ना, यानी कि प्रतिस्कंदन भी इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रतिस्कंदन, प्रतिस्कंदन जो ब्लड क्लॉटिंग का काम करती है, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? B number, right. Next question की ओर अब आगे बढ़ते हैं हम अपन। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है कि रक्त परिसंचरण की खोज किसने की? Who discovered blood circulation? Rosalind Franklin ने, चार्ल्स डार्विन ने, या डेविड बाल्टीमोर ने, या विलियम हार्वे ने? तो ये आप लोगों को बताना है कि जो रक्त परिसंचरण है, रक्त परिसंचरण की खोज किसने किया था। तो आप लोग इसका उत्तर हमें ज़रूर से ज़रूर दीजिएगा और कमेंट करके हमें बताइएगा कि आज की क्लास कैसी लगी आप लोगों को। और जाते-जाते बस इतना ही कि अगर अभी भी आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और वीडियो को शेयर भी कर देंगे तो ये बहुत ही अच्छी बात है। और चैनल को भी अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।